आज हमारे मार्केट्स के लिए और किस प्रकार के संकेत आ रहे हैं, Equity Markets में कहाँ नजर रखने की जरूरत है एंड कमोडिटी मार्केट का मूड मिजाज कैसा है, पूरी डिटेल लेकर मेरे सहयोगी दीपांशु मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। दीपांशु, गुड मॉर्निंग। एक और दिन हम देख रहे हैं कोई बहुत खासे संकेत नहीं दिख रहे हैं। जेरोम पॉवेल साहब ने ऐसा कुछ नहीं कहा कि जिसकी एक्सपेक्टेशन हम नहीं कर रहे थे, बावजूद इसके हमने देखा है कि काफी प्रेशर दिखा है।
बिल्कुल।
आज क्या मान के चला जाए?
आज भी नेहा ऐसी वॉलेटिलिटी मान के आप चल सकते हैं क्योंकि हम्म। काफी ज्यादा वॉलेटिलिटी हो रही है अमेरिकी बाजारों में। वैसे कल हमारे बाजार बंद थे, बट जो ट्यूसडे का अमेरिकी बाजारों का एक्शन था, डाउ पर हजार पॉइंट का आपने स्विंग देखा। अल्टीमेटली हल्की गिरावट के साथ डाउ बंद हुआ, बट इंट्राडे में हजार पॉइंट का स्विंग लगातार दूसरे दिन, मंडे को भी हमने देखा था ग्यारह सौ पॉइंट का स्विंग, ट्यूसडे को हजार पॉइंट का स्विंग होते हुए देखा और कल भी करीब करीब 800 पॉइंट्स का स्विंग डाउन में होते हुए देखा। तो बहुत ही ज्यादा वॉलेटाइल एक्शन होते हुए दिख रहा है। इससे पहले कि मैं बाजार के एक्शन की बात करूं, एक बार जल्दी से फेड चेयरमैन ने क्या-क्या कहा है उस पर नजर डाल देते हैं। जैसा आपने कहा, काफी सारी चीजें उम्मीद मुताबिक थी, एक दो स्टेटमेंट्स ऐसे हैं जिसकी वजह से बाजार के मूड माहौल पर थोड़ा असर पड़ते हुए देखा है। तो पहले तो दरों में कोई बदलाव नहीं, ये एक्सपेक्टेड था, पर उन्होंने ऐसे संकेत दिए हैं कि मार्च से रेट्स बढ़ाए जा सकते हैं, ये भी बाजार ने मान लिया था। पहला रेट हाइक करीब एक चौथाई परसेंट का होगा, तो वहां से भी कोई चिंता नहीं है। बट उन्होंने ये कहा है कि फेड की कमेटी मान रही है कि अब रेट्स बढ़ाने का समय आ गया है और जल्द रेट्स बढ़ाने का समय आ गया है, क्योंकि यूएस की आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत है, मॉनेटरी सहारे की अब वैसी जरूरत नहीं है जैसे पहले थी। दरें बढ़ाने से उन्होंने अब ये एक स्टेटमेंट है नेहा जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि दरें बढ़ाने से लेबर मार्केट में कोई असर नहीं पड़ेगा आने वाले समय में। तो इसका इंडिकेशन बाजार ये रह रहा है कि पहले माना जा रहा था कि इस साल तीन बार रेट्स बढ़ाए जा सकते हैं, बट शायद अब फेड ऐसे संकेत दे रहा है कि वो तीन से ज्यादा बार भी रेट्स बढ़ा सकता है। और एग्जैक्टली इसी स्टेटमेंट के बाद हमने देखा कि अमेरिकी बाजारों में ऊंचाई से तेज गिरावट आती रही। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि Inflation की चिंता अभी भी हावी है और लंबा समय लग सकता है प्री कोविड लेवल, यानी कि दो परसेंट का जो टारगेटेड रेंज है अभी सात परसेंट है यूएस का Inflation, लंबा समय लग सकता है इससे पहले कि Inflation कंट्रोल में आए। हालांकि सप्लाई साइड को ठीक करने की उम्मीदें जारी हैं। तो इन दोनों स्टेटमेंट्स को अगर आप कंबाइन करके देखें कि रेट्स बढ़ाने से मार्केट पर या इकोनॉमी पर ज्यादा असर नहीं पड़ेगा और लंबे समय तक Inflation को कंट्रोल लाने का उनकी उम्मीद है, पर अभी परेशानी रहेगी, इसके कॉम्बिनेशन से ही बाजार आपको फिसलते हुए दिखे। इसके अलावा फेड की बैलेंस शीट कम करने पर भी उन्होंने कहा, हालांकि कोई टाइमलाइन नहीं दी, पर कहा कि बैलेंस शीट वो जरूर कम करेंगे, सही समय पर करेंगे और एक ऑर्डरली मैनर में करेंगे, ऐसा नहीं कि अब्रप्टली किया जाए, बट हाँ ये भी उन्होंने संकेत दे दिया है। तो हमने देखा पावल साहब का बयान आया, उसके बाद डाउ दिन की ऊंचाई से साढ़े छह सौ अंक फिसला और एंड ऑफ द डे करीब एक सौ तीस अंक फिसल कर दिन के निचले स्तर के करीब बंद हुआ। SNP500 इंट्राडे में दो परसेंट ऊपर था, वहां से गिरकर हल्की गिरावट के साथ बंद हुआ और NASDAQ पर भी ऐसे ही एक्शन देखा, हालांकि यहां पर पॉजिटिव क्लोजिंग आपको आती हुई दिखी है।
बांड यील्ड उछलकर अब 1.85 परसेंट पर वापस आ गई है, जो 1.75 परसेंट तक गिर गई थी। तो यहाँ पर भी आपने इंपैक्ट कल बनते हुए देखा। दिग्गज आईटी से शेयर से जरूर सहारा मिला क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट और टेस्ला के नतीजे अच्छे आए थे और फर्स्ट हाफ में ये भी काफी मजबूत दिख रहे थे। हालाँकि यहाँ पर भी थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग दिखी। बोइंग का शेयर चार परसेंट फिसला क्योंकि यहाँ पर कमजोर नतीजे थे। आज दिग्गज Apple के नतीजे आने वाले हैं तो उस पर बाजार रिएक्ट करेगा और साथ ही आप Q4 जीडीपी का पहला अनुमान देखेंगे, 5.5 परसेंट ग्रोथ का अनुमान लगाया जा रहा है। यूरोप में मजबूती रही क्योंकि फेड एक्शन के पहले ही बंद हुए, तो दो दिनों से यूरोप के बाजार काफी मजबूत हैं। देखते हैं आज यहां पर कैसा रिएक्शन रहेगा। कल डेढ़ से दो परसेंट की तेजी में रहे और जैसा आप बता रही थी, कच्चा तेल 2014 के बाद पहली बार 90 डॉलर का स्तर छूते हुए दिखा और अभी भी उसी के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो वहां से भी थोड़ी चिंता होगी। सोना करीब दो महीने की ऊंचाई से फिसला है, हालाँकि ट्यूसडे को काफी पॉजिटिव एक्शन था। And of course dollar index पांच हफ्ते की ऊंचाई पर है इस समय, तो भारी इंपैक्ट फेड की पॉलिसी का आता हुआ एक दो स्टेटमेंट्स हैं जिसकी वजह से बाजार थोड़ा चिंतित है इस समय।
वेरी वेल दीपांशु, बहुत शुक्रिया आपका वो पूरी डिटेल रखने के लिए। ऑफकोर्स नजर रहेगी कि आज मार्केट्स कैसे खुलते हैं, both equity and commodity market.